बच्चों, मैं शांक आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Shashank study circle में। तो आज हम फिर से प्रेजेंट हैं क्लास एट btbc की एक और वीडियो को लेकर, जिसमें कि आज हम Exercise 4.2 का हम सभी प्रश्नों का सोल्यूशन इस वीडियो में करेंगे। सो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को उन तक पहुंचाएं जिनको इस वीडियो की ज़रूरत है। तो इस जो ये जो चैप्टर है बउआ, इसमें जो है वृत्त आलेख से रिलेटेड बहुत सारे प्रश्न दिए गए हैं। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि वृत्त आलेख क्या है, इसके बाद क्या है कि हम इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। वृत्त आलेख की परिभाषा कहते हैं, जिसे पाई चार्ट या सर्कुलर डायग्राम, सर्कुलर ग्राफ भी कहते हैं। कहता है संपूर्ण वृत्त को त्रिज्याखंड यानी सेक्टर्स में विभाजित किया जाता है। प्रत्येक त्रिज्यखंड का आकार जो होता है उसके द्वारा निरूपित सूचना के समानुपाती होता है। इस प्रकार के निरूपण क्या कहता है, वृत्त आलेख या पाई चार्ट कहलाता है। देखिए इस प्रकार का आपको पाई चार्ट दिखेगा। अब हमको ये समझना कि आखिर बनाया कैसे जाता है। इसके लिए सबसे पहले बाई चांस समझिए एक आंकड़ा कोई आपका दिया होगा। इस आंकड़े में मान लीजिए ये खर्च है, ये खर्च है, किताब का खर्च है या स्वास्थ्य का खर्च है। मान लीजिए आदमी पचास रुपया खर्च करता है या दस रुपया या बीस रुपया खर्च करता है। तो सबसे पहले इन पूरी संख्याओं का योग किया जाता है। इसके बाद इस संख्या के इस संख्या को सभी के जो योग होगा उससे भाग देकर 360 से गुना करना पड़ेगा। जो काट के जो भी मान आएगा उससे क्या है, इस संख्या से आपको क्या करना पड़ेगा, यानी 225 आ गया। तो ये जितना आएगा वो डिग्री होगा, ठीक है। तो उसी प्रकार 10 है बउआ तो दस बटा अस्सी गुने तीन सौ साठ हो गया बउआ, जीरो जीरो खत्म, पैंतालीस अठी, तो ये पैंतालीस डिग्री का कोण हो गया, ठीक है। इसके बाद बाई चांस यही है, बीस बटा अस्सी लेंगे, फिर गुना तीन सौ साठ करेंगे, जीरो जीरो खत्म, यहाँ देखिए ये 45 बाद में कटेगा तो पैंतालीस नब्बे। तो इस प्रकार क्या है ये टोटल कोण बनता है, ठीक है। तो इस प्रकार क्या है कि उसके बाद जो भी आएगा उसके द्वारा फिर क्या है कि यानी पता कि एक वृत्त में सभी यानी पूर्णतः 360 डिग्री कोण बनता है। तो आप इसको जोड़ के देखिए दो सौ पच्चीस पैंतालीस दो सौ सत्तर नब्बे तीन सौ साठ हो गया ना। तो ये पूरा वृत्त में क्या है 360 डिग्री कोण बनता है। तो ये सारे कोण आपको क्या करने पड़ेंगे, इसमें बनाने पड़ेंगे, ठीक है। तो आइए सबसे पहले क्या है कि इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो आइए, और हाँ वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलें। चलिए, तो यहाँ पर हमने क्या है चैप्टर 4.2 लिया है। देखिए प्रश्न है आपका पहला, किसी किसी विद्यालय में क्या छोटी सी पुस्तकालय में विभिन्न विषयों की पुस्तकें नीचे दी गई आंकड़ों के पाई चार्ट द्वारा प्रदर्शित करें, ठीक है। तो यह देख, यहाँ देखिए एक आंकड़ा दिया गया है जिसके लास्ट में इसका योग भी दिया गया है। आपको इसमें योग करने की ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं योग दिया होगा तो आपको सबसे पहले क्या है इन सारे जो नंबर दिया गया है उसको क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा, तभी क्या है कि आप उसका हल निकाल सकते हैं। उसके बाद देखिए एक पाई चार्ट हमने इस प्रकार बनाया है। क्या है देखिए छात्रों की संख्या यानी ये जो पुस्तकें थी ये पुस्तकों की संख्या हमने क्या यहाँ पे नोट डाउन कर लिया। देखिए पूरा आपका किया हुआ है, ठीक है। इसके बाद हमने बताया था कि जो भी नंबर है जैसे 40 है तो 40, इसका योग कितना है वो बहत्तर है, तो बहत्तर गुने तीन सौ साठ से भाग देंगे, ठीक है, 360 डिग्री। देखिए बहत्तर पचे तीन सौ साठ होता है तो चालीस पचे दो सौ डिग्री हो जाएगा।
बारह है बउआ तो बारह बटा टोटल योग बहत्तर है, तीन सौ साठ से आप क्या करेंगे, गुना करेंगे, बहत्तर पच्चीस तीन सौ साठ तो बारह पच्चीस साठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नाइन है तो नौ बटा बहत्तर गुने तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है, नौ अठी बहत्तर पैंतालीस अठी तीन सौ साठ डिग्री, तो कितना हो जाएगा वो, ये पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। इसके बाद सात है बउआ तो सात बटा बहत्तर गुने तीन सौ साठ डिग्री हो गया, तो बहत्तर पचे तीन सौ साठ डिग्री तो सात पचे पैंतीस डिग्री हो जाएगा बउआ। इसी प्रकार चार है तो चार बटा बहत्तर गुने तीन सौ साठ डिग्री हो जाएगा, तो बहत्तर पचे तीन सौ साठ यानी चार पचे बीस डिग्री। अब जो टोटल हमारा जो कोण का मान आया है उसके लिए सबसे पहले क्या है कि हमको एक वृत्त वृत्त खींचना पड़ेगा, उसके द्वारा उसमें क्या हमको निरूपित करना पड़ेगा। तो देखिए हमने नीचे एक वृत्त खींचा है, ठीक है। अगर आपके घर पे प्रकाल वगैरह होगा या फिर चांद जो आपको जो इस टाइप का दिखेगा आपका प्रोटेक्टर जिसको बोलते हैं, तो वो आप ले लीजिएगा और उसकी सहायता से यहाँ पर हम कोण, मान लीजिए कि वृत्त का एक केंद्र है, ठीक है, 200 डिग्री कहता है वो, तो 180 तो सीधा हो जाएगा, थोड़ा सा नीचे ले लेंगे, ठीक है। आप प्रकाल की सहायता से बनाएंगे तो बनेगा ये 200 डिग्री हो गया बउआ। अब 200 डिग्री जो बना है ये किस विषय का है, तो विषय का नाम भी लिख लेंगे, तो विषय का नाम है वो ये विज्ञान है, क्या है, विज्ञान का है। इसके बाद अगला जो सब्जेक्ट है वो साठ डिग्री का है, तो मान लीजिए कि ये जो है हमारा ये जो एंगल है ये साठ डिग्री का है, कितने एंगल का है, साठ डिग्री का है। अब पता नहीं अब यहाँ पे तो क्या हमने रखा नहीं, ये गणित का विषय का था, ठीक है। इसके बाद जो तीसरा एंगल यहाँ पे दिया हुआ है वो पैंतालीस का है, पैंतीस का है, बीस का है। चलिए इसको मान लेते हैं कि ये पैंतालीस डिग्री का है, कितने का है, पैंतालीस डिग्री का है। फिर ये एक और ले लेंगे, ये मान लेंगे ये पैंतीस डिग्री का है। इसके बाद ये हो जाएगा वो बीस डिग्री का। अब क्या बारी बारी से विषय का नाम देखिए, पैंतालीस वाले के विषय का नाम है अंग्रेजी, तो इसके अंदर नहीं हट रहा है तो बाहर लिख दीजिएंगे अंग्रेजी। इसके बाद जो विषय है वो है पैंतीस परसेंट जो है हिंदी वाला, तो हिंदी हो गया। और लास्ट में जो बच गया बीस परसेंट वो था सामान्य अध्ययन का, ठीक है। तो इस प्रकार क्या है कि हम पाई चार्ट को बनाते हैं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर वन। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। चलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू हमारा दिया गया है, कहता है एक परिवार की मासिक आय बारह हज़ार है, मतलब इन सबों का योग जो है वो बारह हज़ार होगा, ठीक है। कहता है परिवार की मासिक खर्च निम्न अनुसार, यानी परिवार जो है बारह हज़ार रुपये में किस प्रकार खर्च करता है वो भी दिया है, पाई आ, आ, पाई चार्ट खींचना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर सब हमने क्या है सबसे पहले ही करके लिख दिया है, यानी देखिए जैसे जैसे दिया हुआ था सबको क्या करना है वो बारह हज़ार से भाग देना है, सबको बारह हज़ार से भाग देना है, साथ में तीन सौ साठ डिग्री से गुना भी करना है, ठीक है। तो इसका भी लिख लेते हैं छः हज़ार बटे बारह हज़ार गुने तीन सौ साठ डिग्री, तभी ना केंद्रीय कोण का मान निकलेगा दो हज़ार बटे बारह हज़ार गुने तीन सौ साठ डिग्री। यहाँ पे हो जाएगा वो एक हज़ार बटे बारह हज़ार गुने क्या है तीन सौ साठ डिग्री। उसके नीचे देखिए पंद्रह सौ बहुत है, पंद्रह सौ बटा बारह हज़ार गुने तीन सौ साठ डिग्री। आइए अब सबसे पहले क्या है कि सबको काट के देखते हैं कितना वैल्यू आता है। चलिए तो देखिए दो शून्य से दो शून्य खत्म, पंद्रह अठी बीसा से और पैंतालीस अठी होता है तीन सौ साठ डिग्री, इसका मान आ गया पैंतालीस डिग्री। देखिए तीन शून्य से तीन शून्य खत्म, छः दूनी बारह, एक सौ अस्सी दूनी तीन सौ साठ डिग्री, तो इसका मान आ गया एक सौ अस्सी डिग्री। देखिए तीन शून्य से तीन शून्य खत्म, बारह छः दो छः बारह और साठ छते तीन सौ साठ डिग्री, इसका हो गया साठ डिग्री, ठीक है। चलिए इसका देखिए तीन शून्य से तीन शून्य खत्म और बारह बारह तिया छत्तीस तो तीन और जीरो यानी तीस डिग्री आ गया वो, है ना। अन्य देखिए पंद्रह सौ बटा बारह हज़ार है, तो देखिए तीन दो शून्य से दो शून्य खत्म, ये ये हो जाएगा तीन बार में एक सौ बीस तिया तीन सौ सात तो पंद्रह तिया पैंतालीस डिग्री। अब देखिए सभी एंगल्स का क्या है कि हमने क्या किया, काट कूट के एंगल्स तो निकाल लिया है। अब इस एंगल की सहायता से हमको क्या है पाई चार्ट खींचना है। तो सबसे पहले देखिए एक सौ अस्सी डिग्री का दिया होता है, एक सौ अस्सी डिग्री हम खींच लेते हैं, एक बिंद का कोई भी केंद्र लेंगे। अब उसकी सहायता से सबसे पहले एक सौ अस्सी डिग्री, क्योंकि सबसे बड़ा है एक सौ अस्सी डिग्री जो है ये भोजन का है, किसका है, भोजन का है ना। देखिए भोजन का। इसके बाद पैंतालीस डिग्री है, साठ डिग्री है, तीस डिग्री है। चलिए तो साठ डिग्री का ले लेते हैं बउआ, ये है हमारा मान लीजिए साठ डिग्री। इसके बाद एक पैंतालीस डिग्री, फिर एक पैंतालीस डिग्री है, ये हो गया मान लीजिए पैंतालीस डिग्री, ये पैंतालीस डिग्री। उसके बाद हमारा एक है बउआ तीस डिग्री का, ठीक है। तो इस प्रकार क्या है कि हम हम क्या पाई चार्ट को बनाएंगे। ये भोजन का था बउआ, ये एक पैंतालीस डिग्री मान लेते हैं, ये स्वास्थ्य का था, ठीक है, ये स्वास्थ्य का दिया हुआ था। तीस डिग्री यहाँ था मनोरंजन का। थोड़ा सा आप प्रोटेक्टर से बनाएंगे तो थोड़ा सही ढंग से एंगल बनेगा, या आप चाहें तो सीधा एंगल भी खींच सकते हैं। और ये साठ डिग्री जो था वो ये शिक्षा का था, ठीक है। और एक और पैंतालीस डिग्री का जो वैल्यू है वो है मकान किराया, तो ये है वो मकान किराया। इस प्रकार क्या कि पाई चार्ट को क्या करते हैं हम खींचते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर दो। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को।
नंबर तीन हमारा कहता है विभूति द्वारा गणित की छः मही छः माहों की मासिक जांच परीक्षा के प्राप्तांक जो है नीचे दिए गए हैं। इसको सबसे पहले क्या करना है, पाई चार्ट बनाना है। तो देखिए इसमें योग नहीं दिया था, सबसे पहले इसको जोड़े तो चालीस पैंतालीस पचासी एक डेढ़ सौ, देख लेंगे चालीस प्लस पैंतालीस प्लस पैंसठ प्लस पैंतीस प्लस पचपन प्लस हो गया साठ। इसको जोड़िए बुआ, पचासी डेढ़ सौ हो गया, डेढ़ सौ बुआ डेढ़ सौ नब्बे दो सौ चालीस मिला जुला के तीन सौ हो गया। तो यहाँ पर लिख लेंगे सबसे पहले योग कितना आता है बुआ, तीन सौ आता है। कितना आता है, तीन सौ आता है, ठीक है। तो योग आ गया हमारा। इसके बाद क्या है कि हमको इसके इसका निकालना है, ठीक है। चलिए तो लिख लेंगे चालीस हो जाएगा बटा टोटल योग आया तीन सौ आ गया ना। देखिए फिर से मिला लीजिए, चालीस पैंतालीस पचासी पैंसठ डेढ़ सौ डेढ़ सौ पैंतीस एक सौ पचासी एक सौ पचासी पचपन हो गया दो सौ चालीस दो सौ चालीस साठ तीन सौ, ठीक है। तीन सौ साठ से हम लोग भाग देंगे इसमें, ठीक है। चलिए ज़ीरो से ज़ीरो ख़त्म, ठीक है।
तीस यानी बारह हो गया टोटल अड़तालीस डिग्री, ठीक है। चलिए मई की बात करें बुआ तो पैंतालीस बटा तीन सौ गुने हो गया बुआ तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है। पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह गुने बीस तीन सौ, ठीक है, जीरो से जीरो खत्म, अठारह दूनी छत्तीस, तो अठारह तिया बउआ यहाँ आ गया चौवन डिग्री, ठीक है, हो गया पैंसठ बटा टोटल तीन सौ है बउआ। इसको क्या करना पड़ेगा हमको, तीन सौ साठ से पहले गुना कीजिए बउआ, तीन सौ साठ से गुना पाँच बार से काटे बउआ तो हो जाएगा तेरह पचे पैंसठ, पाँच में से काटे तो साठ, साठ छक हो गया बउआ तीन सौ सात, तो तेरह छक अठहत्तर डिग्री हो जाएगा बउआ जी। इसके बाद उसके नीचे आते हैं तो पैंतीस है तो पैंतीस बटा तीन सौ गुने हो गया बउआ तीन सौ साठ, ठीक है, पाँच बार में काटे तो सात पचे पैंतीस, साठ पचे तीन सौ, साठ से काटे साठ छक क्या है तीन सौ साठ, सात छः बयालीस डिग्री हो गया, ठीक है, सात छक बयालीस, यहाँ पचपन, पचपन बटा तीन सौ गुने तीन सौ साठ डिग्री, पाँच बार में काटे ग्यारह पचे पचपन और साठ छक साठ पचे तीन सौ साठ छक या तीन सौ साठ ग्यारह छक छियासठ डिग्री हो गया, ठीक है। इसके बाद चलिए नीचे आते हैं तो साठ बटा तीन सौ गुने तीन सौ साठ डिग्री, ठीक है, साठ पचे तीन सौ, अब बहत्तर पचे क्या है वो तीन सौ साठ डिग्री हो गया बहत्तर डिग्री। चलिए सभी का कोण आ गया हमको बहत्तर, छियासठ, बयालीस, अठहत्तर और चौवन डिग्री, ऊपर से अड़तालीस डिग्री, ठीक है, केंद्रीय कोण सबका निकल चुका है। अब बस हमको क्या करना है, ये जो वृत्त हमने बनाया है इसमें क्या करना पड़ेगा, हमको ग्राफ खींचना पड़ेगा। तो चलिए, तो सभी क्या है कि देखिए बहत्तर डिग्री कुछ दिया है, कुछ अजीब सा दिया है, तो एक वृत्त का एक केंद्र ले लीजिएगा, यानी वृत्त आप बनाइए, यानी जो प्रकाल होता है प्रकाल की सहायता से। सबसे पहले अठहत्तर डिग्री ले लेते हैं बउआ, तो एक अठहत्तर डिग्री कोण बनाते हैं, नब्बे से छोटा होता है, तो मान लेंगे कि ये क्या है अठहत्तर डिग्री का है, एक अठहत्तर डिग्री का था। इसके बाद क्या है एक चौवन डिग्री का दिया है बउआ, तो एक मान लेंगे कि ये क्या है चौवन डिग्री का है, ठीक है। इसके बाद एक दिया है अड़तालीस डिग्री का बउआ, ठीक है, अड़तालीस डिग्री का। देखिए इसके बाद दिया है बउआ एक बयालीस डिग्री का दिया है, तो बयालीस डिग्री का एक ले लेते हैं, ये बउआ ये है बयालीस डिग्री का। इसके बाद एक दिया है छियासठ डिग्री का, तो थोड़ा सा लंबा जैसा ले लेंगे तो ये हो गया छियासठ डिग्री का। इसके बाद जो बच गया वो बहत्तर डिग्री का हो गया, है ना। टोटल मिलाएगा तो तीन सौ सात। देखो बहत्तर वाला किसका है बउआ, ये सितंबर का है, किसका है सितंबर का है। अड़तालीस डिग्री किसका था बउआ, अड़तालीस डिग्री अभी जस्ट हमने निकाला था, अड़तालीस डिग्री ये अप्रैल का था, तो इसके सामने जस्ट अप्रैल, ये चिन्हा लगाने से कोई ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी बता सकते हैं। छियासठ डिग्री बउआ ये अगस्त का है, किसका है अगस्त का है, आपके सामने ही दिख रहा है। इसके बाद एक बयालीस डिग्री का है बउआ, बयालीस डिग्री है जुलाई का, किसका है जुलाई का है, ठीक है। ये अठहत्तर डिग्री बउआ, ये अठहत्तर डिग्री जून का है, ठीक है। ये चौवन डिग्री, चौवन डिग्री जो है बउआ ये मई का है, ठीक है। और चलिए तो सबका हो गया। तो इस प्रकार क्या है कि आपको क्या है पाई चार्ट को बनाना है या सर्कल जो ग्राफ है आपको इस प्रकार बनाना है। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो ज़रूर आपको व्हाट्सअप करें हमें seven three six eight double nine six three eight one पे आपको इंस्टेंट सॉल्यूशन क्या है कर दिया जाएगा। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। और हाँ, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करना भूलें।
चलिए क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि एक विद्यालय के कक्षा एक से पाँच तक के 900 विद्यार्थियों की संख्या क्या है, लेखा चित्र अनुसार दी गई है। तो इसकी सहायता से बताइए, यानी एक देखिए पाई चार्ट दिया गया है जिसमें क्या है कि संख्या दिया गया है, कक्षा एक में ढाई सौ है, कक्षा दो में डेढ़ सौ, कक्षा तीन में दो सौ है, कक्षा चार में दो सौ है, कक्षा पाँच में सौ विद्यार्थी हैं। तो इसकी सहायता से आपको क्या है, यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए, उसकी क्या उत्तर करना है। कहता कक्षा एक में कुल कितने विद्यार्थी, कक्षा एक में कुल कितने विद्यार्थी बउआ, तो इसका है ढाई सौ, ठीक है, ढाई सौ विद्यार्थी, तो इसका लिख देंगे ढाई सौ विद्यार्थी। कहता है कि सबसे कम विद्यार्थी किस कक्षा में, सबसे कम देखिए बहुत सबसे कम जो विद्यार्थी हैं वो है कक्षा पाँच में। क्या है, कक्षा पाँच में लिख देंगे कक्षा पाँच में, ठीक है। इसके बाद कक्षा कक्षा तीन से कक्षा पाँच तक कुल कितने विद्यार्थी हैं, कक्षा तीन से कक्षा पाँच के बीच जो है टोटल कितने विद्यार्थी हैं, यानी कक्षा तीन देख कक्षा तीन को हटाएं तो इन तीनों को जोड़ेंगे वो तो है डेढ़ सौ प्लस दो सौ पचास या प्लस सौ है, तो टोटल यदि इसको हम जोड़ते हैं तो आता है पाँच सौ विद्यार्थी। टोटल कितने विद्यार्थी हैं वो पाँच सौ विद्यार्थी हैं। यही आपका आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर तीन चार का सॉरी सॉल्यूशन। इस प्रकार क्या है कि हमने 4.2 के सारे प्रश्नों के हल कर लिए हैं। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और पिछली वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी, तो वहां से पिछली वीडियो देखना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।